Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Vaibhav Global Limited की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। साथ में कंपनी की ओर से सेकंड एंट्रीम डिविडेंड 1.5 रुपीज पर इक्विटी शेयर का डिक्लेयर कर दिया गया है, जिसका रिकॉर्ड डेट 7 नवंबर फिक्स किया गया है। और यहाँ पे मिस्टर सुनील अग्रवाल को, जो कि मैनेजिंग डायरेक्टर थे कंपनी का, रीअपॉइंटमेंट किया गया है। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फिनेंशियल रिजल्ट्स पे और पहले हम लोग कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स को कवर करेंगे। लैक्स में नंबर्स है। इनकम है 708.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 665.6 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 648.4 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 667 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 625 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 617 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया इनकम के अकॉर्डिंग, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 41.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 40.4 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 31.1 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया, बट नेट प्रॉफिट में डाउन है और इसका रीजन है टैक्स, जो कि इस बार जो है फोर्टीन ये करंट टैक्स जो है 14.5 करोड़ का चार्ज किया, जबकि पिछले क्वार्टर में 12 करोड़ का चार्ज किया था, जिसकी वजह से कंपनी का प्रॉफिट में इंपैक्ट बढ़ा जो कि 29 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 29.5 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 23 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है 52 लैक्स के आसपास, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। और डाउन होने का रीजन भी है गाइज कि टैक्स थोड़ा ज़्यादा पे करना पड़ा, एक्सपेंसेस थोड़ा सा ज़्यादा हुआ है कंपनी का, क्योंकि इन्वेंट्रीज में इस बार कंपनी को 9.1 करोड़ का चार्ज किया, जबकि पिछले क्वार्टर में twenty two, twenty seven point two crore का ऐड किया गया था। और अदर एक्सपेंसेस भी 250 करोड़ का चार्ज किया, जबकि पिछले क्वार्टर में 234 करोड़ का ऐड चार्ज किया था। तो यहाँ पे इस एक्सपेंसेस और टैक्सेस ज़्यादा पे करने के कारण ही कंपनी का प्रॉफिट क्वार्टर ऑन क्वार्टर 52 लैक्स के आसपास गिरावट आई है। वहीं अगर हम बात करें ईपीएस का, one point seven eight seven five rupees का है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में माइनर सा डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट बहुत ही अच्छी पेश किया, बस quarter, quarter on quarter 54 lakhs का प्रॉफिट डाउन, मतलब कह सकते हैं एज इट इज सेम है लगभग। सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो यूएसए मतलब United State of America, United Kingdom, India, Germany, rest of the world, इन सभी सेक्टर्स कंट्रीज से कंपनी रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी ग्रोथ देखने को मिला है। तो अब हम लोग इसके स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। इनकम है 138.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 131 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 129 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 116.59 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 122 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 91.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था।
एक्सपेंसेस क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डिक्रीज किया। देखिए इनकम इंक्रीज है, एक्सपेंसेस डिक्रीज किया क्वार्टर ऑन क्वार्टर, इसके कारण प्रॉफिट में इंक्रीज किया, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा, उसके कारण प्रॉफिट में फॉल हुआ है। और ये एक्सपेंसेस इंक्रीज हुआ है गाइस मटेरियल कॉस्ट में 71.9 करोड़ का, पिछले साल से बहुत ज़्यादा चार्ज किया गया है, जिसके कारण और प्लस अदर एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा चार्ज किया गया 23.4 करोड़ का पिछले साल से, जिसके कारण प्रॉफिट बहुत ज़्यादा फॉल हुआ है 21.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 9 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 37.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 20.6 करोड़ का पिछले क्वार्टर में 6.9 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 38 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। ईपीएस 1.23 रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में उतना ही ज़्यादा डिक्रीज हुआ है। तो कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए ओवरऑल तो देखिए इनकम लगातार इंक्रीज कर रहा है, but expenses quarter on quarter में ज़्यादा हुआ था। कंसोलिडेटेड का मैं बात कर रहा हूँ, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस ज़्यादा हुआ था, टैक्स ज़्यादा पे करना पड़ा था, जिसके कारण कंपनी का नेट प्रॉफिट में गिरावट आया था क्वार्टर ऑन क्वार्टर 54 लैक्स के आसपास। लेकिन स्टैंड अलोन में ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ है, जिसके कारण कंपनी का प्रॉफिट में ईयर ऑन ईयर में गिरावट है, जबकि इनकम में तेजी था। तो कह सकते हैं कंपनी यहाँ पे एवरेज रिजल्ट देखने को मिला, अच्छी ठीक ठाक रिजल्ट, उतना अच्छा रिजल्ट नहीं क्योंकि ईयर ऑन ईयर के प्रॉफिट स्टैंड अलोन में डाउन देखने को मिला। अदरवाइज कंपनी अच्छी रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.